नमस्कार बच्चों, उम्मीद है आप स्वस्थ होंगे, खुश होंगे। तो बच्चों, आज हम अपने एक नए अध्याय के साथ फिर उपस्थित हैं और आज हमारा जो अध्याय है वो इतिहास का है और ये कक्षा नौ का है और इस अध्याय का नाम है आधुनिक विश्व में चरवाहे। तो बच्चों, जब हम इतिहास पढ़ते हैं तो हमारे दिमाग में हमेशा एक बात आती है कि हम राजा या रानी के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। लेकिन शुरू में ऐसा था, लेकिन अब ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अब हम राजा रानी के जीवन से के अतिरिक्त और भी अन्य कई चीज़ों को इतिहास में पढ़ते हैं। धीरे-धीरे हम क्या है, जो वहाँ की अर्थव्यवस्था है उस राज्य की, उसको भी हमने पढ़ना शुरू कर दिया है। हमने ये देखना शुरू कर दिया है कि उस काल में खेती कैसी होती थी, उस काल में उद्योग कैसे थे या उस काल में अन्य शिल्प कैसे थे। लेकिन एक ऐसा हिस्सा अभी भी बचा हुआ था जो अभी भी पढ़ा नहीं गया था। हम अर्थव्यवस्था की तो बात करते हैं, लेकिन उस अर्थव्यवस्था में कुछ ऐसे भी लोग थे जो एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते थे और फिर वापस आते थे और एक स्थान से दूसरे स्थान पर उनका आना जाना लगा रहता था और इस प्रकार वो अपनी आजीविका कमाते थे। और इन लोगों को हम घुमंतू चरवाहों के नाम से जानते थे। और आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो भी घुमंतू चरवाहों के बारे में ही पढ़ने जा रहे हैं। और ये जैसे आपको बताया कक्षा नौ का अध्याय पाँच है इतिहास का। इस अध्याय में हम घुमंतू चरवाहों का जीवन कैसा था भारत में और इसके अतिरिक्त अफ्रीका में भी वो जीवन उनका कैसा था, हम ये भी पढ़ेंगे कि उनकी आमदनी के स्रोत क्या थे। और इसके साथ-साथ हम ये भी पढ़ेंगे कि जब औपनिवेशिक शासन शुरू हुआ तो किस प्रकार भारत में और अफ्रीका के इन घुमंतू चरवाहों पर इनका जो रहन-सहन था वो सारे का सारा औपनिवेशिक शासन की वजह से बदल गया। तो बच्चों, आइए सबसे पहले हम भारत में जो घुमंतू चरवाहे पाए जाते हैं विभिन्न भागों में, उनके बारे में थोड़ा सा एक मानचित्र के माध्यम से जानें कि हमने जो इस अध्याय में घुमंतू चरवाहों की बात करनी है वो भारत के किस किस हिस्से में पाए जाते हैं।
तो बच्चों, जैसा कि आप मानचित्र में देख रहे हैं, जम्मू कश्मीर में गुज्जर बकरवाल चरवाहा प्रजाति पाई जाती है। हिमाचल प्रदेश में गद्दी और उत्तराखंड में भोटिया और गुज्जर। इसी के साथ साथ जब राजस्थान की हम बात करते हैं तो वहाँ पर राइका और इसी के साथ साथ मध्य प्रदेश, राजस्थान, पंजाब, महाराष्ट्र के हिस्सों में हमें बंजारा चरवाहे देखने को मिलते हैं। और जब हम थोड़ा सा और नीचे जाते हैं तो हमें गुजरात में मालधारी, महाराष्ट्र में धंगर और कर्नाटक और आंध्र प्रदेश में कुरुमा, कुरुबा और गोला जो चरवाहा हैं वो हमें देखने को मिलते हैं। तो बच्चों, आइए हम सबसे पहले जम्मू कश्मीर में पाए जाने वाले गुज्जर बकरवाल चरवाहों के बारे में थोड़ा सा जानने का प्रयास करें। जम्मू और कश्मीर के गुज्जर बकरवाल समुदाय के लोग भेड़ बकरियों के बड़े बड़े रेवड़ रखते हैं। रेवड़ का अर्थ एक प्रकार से झुंड होता है। जब सारे जानवर इकट्ठे होते हैं, कई तरह के उनमें जानवर होते हैं, उसमें ऊँट भी होते हैं, बकरी भी होती है, गायें भी होती हैं और भी अन्य प्रकार के कई पशु होते हैं, उसको वो साथ सब जब चलते हैं, एक झुंड में चलते हैं, तब हम उसको रेवड़ कहते हैं। इस समुदाय के अधिकतर लोग अपने मवेशियों के लिए चरागाहों की तलाश में भटकते भटकते 19वीं सदी में यहाँ आए थे। जैसे जैसे समय बीतता गया वे यहीं के होकर रह गए। इसके बाद वे सर्दी गर्मी के हिसाब से अलग अलग चरागाहों में जाने लगे। जाड़ों में जब ऊंची पहाड़ियाँ बर्फ़ से ढक जाती तो वे शिवालिक की निचली पहाड़ियों में आकर डेरा डाल लेते। शिवालिक जो हिमालय पर्वत है उसकी सबसे नीचे वाली जो श्रेणी है उसको शिवालिक कहा जाता है। जाड़ों में निचले इलाके में मिलने वाली सूखी झाड़ियाँ ही उनके जानवरों के लिए चारा बन जाती। अप्रैल के अंत तक वे उत्तर दिशा में जाने लगते गर्मियों के चरागाहों के लिए। इस सफ़र में कई परिवार काफिला बनाकर साथ साथ चलते थे। वे पीर पंजाल के दर्रों को पार करते हुए कश्मीर की घाटी में पहुंच जाते थे। दर्रा एक रास्ता होता है जो दो पहाड़ों के बीच में हमें देखने को मिलता है, उसको दर्रा कहते हैं। जैसे ही गर्मियां शुरू होती हैं, जमी हुई बर्फ़ की मोटी चादर पिघलने लगती है और चारों तरफ हरियाली छा जाती है। इन दिनों में यहाँ उगने वाली तरह तरह की घास से मवेशियों का पेट भी भर जाता था और उन्हें सेहतमंद खुराक भी मिल जाती थी।
सितंबर के अंत में बकरवाल एक बार फिर अपना बोरिया बिस्तरा समेटने लगते हैं। इस बार वे वापस अपने जाड़ों वाले टिकाने की तरफ नीचे की ओर चले जाते हैं। जब पहाड़ों की चोटियों पर बर्फ़ जमने लगती है तो वे निचली पहाड़ियों की शरण में चले जाते हैं। बच्चों, जम्मू कश्मीर के साथ ही एक उसका दूसरा पड़ोसी राज्य है जिसको हिमाचल प्रदेश कहते हैं। हिमाचल प्रदेश में भी एक घुमंतु चरवाहा पाए जाते थे जिनको गद्दी के नाम से जाना जाता है और ये भेड़ बकरियां पालते हैं। आइए अब इनके बारे में थोड़ा और जानें। ये लोग भी मौसमी उतार चढ़ाव का सामना करने के लिए इसी तरह सर्दी गर्मी के हिसाब से अपनी जगह बदलते रहते थे। वे भी शिवालिक की निचली पहाड़ियों में अपने मवेशियों को झाड़ियों में चराते हुए जाड़ा बिताते थे। अप्रैल आते आते वे उत्तर की तरफ चल पड़ते थे और पूरी गर्मियाँ लाहौल और स्पीति में बिता देते थे। जब बर्फ़ पिघलती और ऊंचे दर्रे खुल जाते तो उनमें से बहुत सारे ऊपरी पहाड़ों में स्थित घास के मैदानों में जा पहुंचते। सितंबर तक वे दोबारा वापस चल पड़ते। वापसी में वे लाहौल और स्पीति के गांव में एक बार फिर कुछ समय के लिए रुकते। इसी बीच वे गर्मियों की फसल काटते और सर्दियों की फसलों की बुआई करके आगे बढ़ जाते। यहाँ से वे रेवड़ लेकर शिवालिक की पहाड़ियों में जाड़ों वाले चरागाहों में चले जाते और अगली अप्रैल में भेड़ बकरियां लेकर वे दोबारा गर्मियों के चरागाहों की तरफ रवाना हो जाते। आइए अब हम हिमाचल प्रदेश के पूर्व में स्थित जो अन्य राज्य है जिसका नाम है उत्तराखंड, जिसको उत्तरांचल भी कहा जाता है, आइए वहाँ जो चरवाहे पाए जाते हैं उनके बारे में थोड़ा जानने का प्रयास करें। यहाँ पर गढ़वाल और कुमायूं के गुज्जर चरवाहे सर्दियों में भाबर के सूखे जंगलों की तरफ और गर्मियों में ऊपरी घास के मैदानों बुग्याल की तरफ चले जाते थे। आइए ये जो दो शब्द हैं भाबर और बुग्याल, पहले इनको समझ लें। गढ़वाल और कुमायूं के इलाके में पहाड़ियों के निचले हिस्से के आसपास पाए जाने वाले शुष्क या सूखे जंगल के इलाके को भाबर कहते हैं और ऊंचे पहाड़ों में स्थित घास के मैदानों को बुग्याल कहा जाता है। सर्दी गर्मी के हिसाब से हर साल चरागाह बदलने रहने का यह चलन हिमालय के पर्वतों में रहने वाले बहुत सारे चरवाहा समुदायों में दिखाई देता था। यहाँ के भोटिया, शेरपा और किन्नौरी समुदाय के लोग भी इसी तरह के चरवाहे थे। ये सभी समुदाय मौसमी बदलावों के हिसाब से खुद को ढालते थे और अलग-अलग इलाकों में पड़ने वाले चरागाहों का बेहतरीन इस्तेमाल किया करते थे।
जब एक चरागाह की हरियाली ख़त्म हो जाती थी या इस्तेमाल के काबिल नहीं रह जाती थी तो वे किसी और चरागाह की तरफ चले जाते थे। तो इस प्रकार हमने ये देखा कि हिमालय के पर्वत में रहने वाले ये जो चरवाहे थे, ये किस प्रकार अपना जीवन व्यतीत करते थे। ये हमने देख ही लिया है कि किस प्रकार ये पशुओं के साथ घूमते थे, यानी एक प्रकार से पशु इनकी आमदनी का स्रोत भी थे। बीच बीच में ये लोग क्या करते थे, कहीं कहीं फसल भी उगा लिया करते थे और काट भी लिया करते थे आते जाते। और इसी के साथ साथ ये जो भेड़ बकरियां पालते थे, उनकी ऊन को भी वो उतार लेते थे और बाद में बाज़ारों में बेच देते थे, जिससे इनको आमदनी मिलती थी और इनके जीवन का निर्वाह होता था। ये चरवाहे केवल हिमालय पर्वत में ही नहीं रहते थे, ये लोग मैदानों, पठारों और रेगिस्तानों में भी बड़ी संख्या में रहते थे। आइए सबसे पहले हम महाराष्ट्र में रहने वाले धनगर समुदाय के बारे में थोड़ा सा जानें। बीसवीं सदी की शुरुआत में इस समुदाय की आबादी लगभग चार लाख सतासठ हज़ार थी। उनमें से ज़्यादातर गडरिये या चरवाहे थे। हालांकि कुछ लोग कंबल और चादर भी बनाते थे, जबकि कुछ भैंस पालते थे। धनगर गडरिया बरसात के दिनों में महाराष्ट्र के मध्य पठारों में रहते थे। यहाँ बारिश कम होती थी और मिट्टी भी खास उपजाऊ नहीं थी। चारों तरफ कंटीली झाड़ियाँ होती थी। मानसून में यह जानवरों के लिए एक विशाल चरागाह बन जाती थी। अक्टूबर के आसपास यह बाजरे की कटाई करते थे और चरागाहों की तलाश में पश्चिम की तरफ चल पड़ते थे। उसके बाद वे अपने रेवड़ों के साथ कोंकण के इलाकों में जाकर डेरा डाल देते थे। जिस समय धनकर कोंकण पहुंचते थे, उसी समय कोंकण के किसानों को खरीफ की फसल काटकर अपने खेतों को रबी की फसल के लिए दोबारा उपजाऊ बनाते थे। जंगलों के मवेशी खरीद की कटाई के बाद खेतों में बची रह गई ठूंठ को खाते थे और उनके गोबर से खेतों को खाद मिल जाती थी। कोंकण किसान धनगरों को चावल भी देते थे, जिन्हें चरवाहे वापस अपने पठारी इलाकों में ले जाते थे, क्योंकि वहाँ पर अनाज की बहुत कमी होती थी। मानसून की बारिश शुरू होते ही धनगण कोंकण और तटीय क्षेत्र छोड़ सूखे पठारों की तरफ लौट जाते थे।
आइए अब हम महाराष्ट्र के दक्षिण में स्थित कर्नाटक और उसके साथ लगते आंध्र प्रदेश के हिस्सों में जो चरवाहे लोग रहते थे, उनके बारे में थोड़ा जानने का प्रयास करें। यहाँ पर गोला, कुरुमा और कुरुबा समुदाय रहते थे। आइए इनके बारे में थोड़ा जानें। गोला समुदाय के लोग गायें भैंस पालते थे, जबकि कुरुमा कुरुबा समुदाय भेड़ बकरियाँ पालते थे। ये लोग छोटे छोटे खेतों के आसपास रहा करते थे। ये अपने जानवरों की देखभाल के साथ साथ कई दूसरे काम धंधे भी करते थे। ये लोग पहाड़ी चरवाहों के विपरीत बरसात और सूखे मौसम के हिसाब से अपनी जगह बदलते थे। सूखे महीने में ये लोग तटीय मैदानों की तरफ चले जाते थे, जबकि बरसात शुरू होने पर वापस चल देते थे। मानसून के दिनों में तटीय इलाकों में दलदली हालात पैदा हो जाते थे, इसलिए ये केवल भैंसों के लिए उपयुक्त रहते थी। ऐसे में बाकी जानवरों को सूखे पठारे इलाकों में जाना पड़ता था। इसके बाद आइए हम बंजारों के बारे में थोड़ा सा जानने का प्रयास करें। बंजारे उत्तर प्रदेश, पंजाब, राजस्थान, महाराष्ट्र के हिस्सों में और थोड़ा मध्य प्रदेश के हिस्सों में ज़्यादातर हमें देखने को मिलते हैं। ये लोग क्या करते थे, पशुओं को तो साथ लेकर चलते थे, साथ साथ बीच में व्यापार भी करते थे, वस्तुएं खरीदते और बेचते थे। आइए इनके बारे में थोड़ा सा और जानें। ये लोग लंबे लंबे सफ़र किया करते थे और अनाज और चारे के बदले खेत जोतने वाले जानवर और अन्य चीज़ें जो रास्ते में किसान आते थे उनको दिया करते थे। आइए अब हम राजस्थान के रेगिस्तानी इलाकों में रहने वाले घुमंतु चरवाहों के बारे में थोड़ा जानें। इन घुमंतु चरवाहों को रायका कहा जाता था। आइए इनके बारे में कुछ और जानें, क्योंकि ये जहाँ पर रहते थे वहाँ पर वर्षा या तो होती ही नहीं थी या ना के बराबर होती थी, इसीलिए खेती की उपज हर साल घटती या बढ़ती रहती थी। इसलिए रायका खेती के साथ साथ चरवाही का काम भी करते थे। बरसातों में यह बाड़मेर, जैसलमेर, जोधपुर और बीकानेर में ही रहते थे, क्योंकि उस समय यहाँ पर पर्याप्त मात्रा में चारा मिल जाता था। लेकिन अक्टूबर आते आते चरगाह सूखने के कारण ये लोग दूसरे इलाकों की तरफ निकल जाते थे और बरसात में ही वापस लौटते थे। रायका समुदाय के कुछ लोग ऊंट पालते थे तो कुछ भेड़ बकरियां।
इस प्रकार हम ये देखते हैं कि जो चरवाहा समुदाय थे, वो जब एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते थे तो काफ़ी सोच विचार करते थे। वो कई चीज़ों को ध्यान में रखते थे। वो देखते थे कि जहाँ पर जा रहे हैं, क्या वहाँ पर उनके जानवरों के लिए वहाँ पर चारा उनको वहाँ पर उपलब्ध होगा या नहीं। और वो ये भी देखते थे कि वो वहाँ कितनी देर तक रह सकते हैं। और भी एक चीज़ का ध्यान रखना पड़ता था कि वो जहाँ पर जा रहे हैं, वे वहाँ कितनी देर तक रुक सकते हैं, इसको भी वो मद्देनज़र रखते थे। एक प्रकार से वे अपनी जीवनचर्या को चलाने के लिए इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते थे ताकि उनका जो जीवन है वो ठीक ढंग से चलता रहे, ना ही उनको परेशानी हो और ना ही उनके साथ जो जानवर हैं उनको भी किसी प्रकार की परेशानी हो। ये चरवाहा समुदाय अपना जीवन बहुत अच्छी तरह जी रहे थे, लेकिन औपनिवेशिक काल में क्या हुआ, इनका जो पूरा रहन सहन था पूरी तरह से बदल दिया गया। अब आपके दिमाग में प्रश्न उठ रहा होगा कि औपनिवेशिक शासन क्या है। पहले ही हम जानते हैं कि औपनिवेशिक शासन वह शासन है जब भारत पर अंग्रेजों का अधिकार हो गया था और सारे जो नियम थे वो अंग्रेजों के द्वारा बनाए जाते थे और उन्हीं नियमों के तहत ही वो भारत पर शासन करते थे। और इन नियमों का प्रभाव ये जो चरवाहा समुदाय था इन पर भी बहुत ज़्यादा पड़ा। अंग्रेजों के शासन के दौरान चरवाहों की ज़िंदगी में गहरे बदलाव आए, जैसे उनके चार गांव सिमट गए, अब उन्हें इधर-उधर आने पर बंदिशें लगने लगी, उनसे जो लगान वसूल किया जाता था उसमें भी वृद्धि होने लगी, खेतों में उनका हिस्सा घटने लगा और उनके पैसे और हुनर पर भी बहुत बुरा असर पड़ा। जैसे अंग्रेजी सरकार चरागाहों को खेती की ज़मीन में तब्दील कर जूट, कपास, गेहूं और अन्य खेतीहर चीज़ों का उत्पादन करना चाहती थी, जिसकी इंग्लैंड में बहुत ज़्यादा ज़रूरत रहती थी। 19वीं शताब्दी के मध्य से देश के विभिन्न भागों में भूमि विकास के लिए अलग नियम बनाए जाने लगे, जिसके अनुसार गैर खेतीहर ज़मीन को सरकार ने अपने कब्जे में ले लिया और कुछ खास लोगों को सौंपने लगी।
इन लोगों में से किसी एक को मुखिया बना दिया गया तथा अधिकतर चरागाहों की ज़मीन अपने अधिकार में ले ली गई, जिसके कारण खेती के फैलाव से चरागाह घटने लगे। 19वीं सदी के मध्य तक आते आते बहुत सारे जंगलों को आरक्षित वन घोषित कर दिया गया, जहां पर देवदार और साल जैसी कीमती लकड़ी पैदा होती थी और यहाँ पर इन चरागाहों को वनों के अंदर घुसने नहीं दिया गया। यहाँ पर चरवाहों के घुसने पर पाबंदी लगा दी गई। कई जंगलों को संरक्षित घोषित कर दिया गया। इन जंगलों में चरवाहों को कुछ परंपरागत अधिकार तो दे दिए गए, लेकिन उनकी आवाजाही पर बहुत सारी बंदिशें लगा दी गई। जिन जंगलों में उन्हें दाखिल होने के लिए अनुमति थी, वहां जाने के लिए चरवाहों को परमिट लेना पड़ता था। जंगल में उनके प्रवेश वापसी की तारीख पहले से ही तय कर दी जाती थी, जो कि बहुत ही कम दिन होते थे। यदि यह समय सीमा से अधिक वहां रहा करते तो उन्हें जुर्माना देना पड़ता था। अंग्रेज अफसर घुमंतु किस्म के लोगों को शक की नज़र से भी देखते थे। उनके लिए गांव में रहने वाले ग्रामीण लोग ही केवल ऐसे लोग थे जो शांति प्रिय और कानून का पालन करने वाले होते थे। इसी के चलते उन्होंने अठारह में अपराधी जनजाति अधिनियम पारित किया। इस कानून के तहत दस्तकारों, व्यापारियों और चरवाहों के बहुत सारे समुदाय को अपराधी समुदाय की सूची में रखा गया। उन्हें कुदरती जन्मजात अपराधी घोषित कर दिया गया। इस कानून के लागू होते ही सभी समुदायों को कुछ खास अधिसूचित बस्तियों में जाने का हुक्म सुना दिया गया। उनकी बिना परमिट आवाजाही पर रोक लगा दी गई। अपनी आमदनी बढ़ाने के लिए अंग्रेज़ों ने लगान वसूलना शुरू कर दिया। उन्होंने ज़मीन, नहरों के पानी, नमक, यहाँ तक कि मवेशियों पर भी टैक्स वसूलना शुरू कर दिया। उन्होंने प्रति मवेशी टैक्स की दर तेज़ी से बढ़ा दी। 1880 के दशक के बीच टैक्स वसूली का काम बाकायदा बोली लगाकर ठेकेदारों को सौंपा जाता था। 1880 के दशक तक आते आते सरकार ने अपने कार्यों के माध्यम से सीधा ही ये टैक्स वसूलना शुरू कर दिया। अब हर एक चरवाहे के पास एक पास होता था।
तो बच्चों, इस औपनिवेशिक शासन ने चरवाहों की ज़िंदगी को कैसे प्रभावित किया और उन्होंने कैसे इसका सामना किया और इसके साथ साथ अफ्रीका में जो चरवाहा समुदाय था उसके बारे में इस अध्याय के दूसरे भाग में पढ़ेंगे। और अभी हमारा अध्याय का पहला भाग समाप्त होता है। उम्मीद है आपको समझ आया होगा। इसी के साथ धन्यवाद। आप स्वस्थ रहें, खुश रहें।